जय श्री महाकाल, ओम नमः शिवाय। दोस्तों, आप सभी का आपके अपने चैनल में एक बार फिर से आपका बहुत स्वागत है और आपका बहुत आभार है। आपके प्यार और सपोर्ट के लिए दिल से बहुत बहुत आप सभी का धन्यवाद। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि परेशान मत होना, बहुत ही जल्दी आपका अच्छा समय आने वाला है। कई सारे जातक मुझे कमेंट्स में लिख रहे हैं कि अभी आने वाले दिनों में कुछ ग्रहों का मूवमेंट होने वाला है, उस वजह से हमें कोई सी परेशानियां होगी, क्या-क्या चीज़ें होगी, और वर्तमान में भी हमारी आर्थिक हालत ख़राब हो, पारिवारिक तकलीफ़ें शुरू हुई हो, या हम किसी हमारी एक कोई भी परेशानी से वर्तमान में लड़ रहे हैं और हम चाहते हैं कि उससे बाहर हम हो जाएं, तो कुछ मेरी बातें आप इस वीडियो के माध्यम से याद रखना। इन चीज़ों को आप अगर फॉलो करेंगे तो ज़रूर आप इनसे बाहर आ जाएंगे। जो भी आपकी परेशानी हो, परेशानी का दायरा बहुत बड़ा होता है, हर एक व्यक्ति के लिए परेशानी अलग-अलग होती है। तो आपकी जो भी परेशानी हो, उस परेशानी का हम समाधान की बात करेंगे, उसे हम कैसे बहुत ही सरल तरीके से, बहुत आसान तरीके से उससे हम बाहर आ सकते हैं। कुछ तरीके हैं, कुछ उपाय हैं, और इन बातों को करने के बाद बहुत से जातकों को फ़ायदा मिला है। मुझे यकीन है कि आपको भी ज़रूर इससे फ़ायदा मिलेगा दोस्तों। लेकिन उससे पहले एक छोटा सा मैं निवेदन आपसे करना चाहता हूं कि अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल से आप नहीं जुड़े हैं, प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़ें। कमेंट्स में भोलेनाथ का कोई एक नाम लिखें, हर हर महादेव लिखें, जय शिव शंभो लिखें, जो आपका मन हो भोलेनाथ का नाम जरूर लिखना। दूसरी बात है कि अगर अपनी कुंडली का एनालिसिस आप हमसे करवाना चाहते हैं तो स्क्रीन के ऊपर नंबर चल ही रहे हैं, आप व्हाट्सएप पर अपॉइंटमेंट लेकर बात करें, व्हाट्सएप के थ्रू आप और हमारी बात हो जाएगी, उसका फीस लागू है। सबसे पहली बात कि अगर कोई भी परेशानी है जो आपको बहुत दिनों से परेशान कर रही है, तो आप अपने व्यव-, स्वभाव में एक चीज़ यह जरूर अर्पण कर दें कि उस परेशानी को शिव को अर्पण कर दें। शिव समान दाता नहीं। और अगर जब आप शिव जी को अपनी परेशानी अर्पण कर देंगे, आपके पास एक अलग सा कॉन्फिडेंस होगा, आपके पास एक अलग सी ऊर्जा होगी और आप अपने जो कर्म कर रहे हैं उन्हें बहुत अच्छे से कर पाएंगे। आप पर एक मानसिक दबाव जो होगा कि उसे सही करने का, सही करने का, वो दबाव आपसे हट जाएगा। लेकिन इससे हटाने के लिए पूरी श्रद्धा के साथ, पूरी ईमानदारी के साथ अपनी जो भी परेशानी है वो शिव को अर्पण कर दे और अपना काम आप कंटिन्यू करते रहें। मैं वादा कर रहा हूँ कि बहुत जल्दी आपको उस परेशानी का समाधान मिलेगा, उस परेशानी का हल मिलेगा, जिससे आप बाहर बहुत जल्दी आ जाओगे। दूसरी बात हुई मंत्र जप की शक्ति का निर्माण करना। हम जब तक हमारे पास मंत्र जप की शक्ति का निर्माण नहीं करेंगे तब तक हमारी उन्नति, तब तक हमारी बहुत सारी चीज़ें रुकी रहेगी। ग्रह हर एक व्यक्ति के अलग-अलग होते हैं, अलग-अलग चीज़ें उसके लिए प्रिडिक्ट होती है और अलग-अलग उसको उसके इम्पैक्ट भी दिखाई देते हैं। जरूरी नहीं कि किसी को ये दिखाया तो आपको भी यही दिखाई दे। तो मंत्र जप वो शक्ति है और शिव की उपासना करने में वो शक्ति है कि नौ के नौ ग्रह जो हैं आपको नेगेटिव इम्पैक्ट नहीं देंगे। अगर पॉजिटिव इम्पैक्ट नहीं दे रहे तो नेगेटिव इम्पैक्ट नहीं देंगे, और ना नेगेटिव इम्पैक्ट नहीं मिलेंगे, हमारी बहुत सारी चीज़ें सही हो जाएगी। तो ये चीज़ों को आप फॉलो करें। अगर अच्छा लगा तो लाइक करना, शेयर करना, कमेंट्स करना। मिलते हैं अगले वीडियो में। ओम नमः शिवाय।